Hello everyone, welcome to my channel Creative Ishita. So before seeing the video, please like, share, subscribe and hit the bell icon for latest update. तो आज हम करने जा रहे हैं ऑक्सीडेशन और रिडक्शन रिएक्शन। तो हमने ऊपर का जो भी है हमने वो कवर कर लिया था अपने पार्ट वन और पार्ट टू में। तो आप वहाँ पे जाके मेरे चैनल पे जाके आप देख सकते हैं, ठीक है। तो अब हमको बोला गया कि ऑक्सीडेशन और रिडक्शन रिएक्शन में, ठीक है। तो अब आप देखो कि जो surface of the copper powder has coated with the black copper oxide, तो मतलब इसमें क्या है, हमें हीट करना चाहिए डिश को जिसमें one gram of copper powder हो। तो अब आप क्या ऑब्जर्व करते हो, ठीक है। तो अब ये जो है ब्लैक सब्सटेंस जो फॉर्म है वो क्या है, वो इसलिए हुआ है कि जो ऑक्सीजन जो ऐड होती है कॉपर में कि वो फॉर्म करे कॉपर ऑक्साइड। तो जब मतलब कि ये कॉपर है सी यू, जब ये रिएक्ट करता है ऑक्सीजन के साथ तो ये क्या देता है सी यू ओ, एक सेकेंड, जैसे कि जब ये कॉपर है ये रिएक्ट कर देता है ऑक्सीजन के साथ तो ये क्या देता है टू सी यू ओ, और यहाँ पे बैलेंस नहीं है तो हम यहाँ पे टू लगा देंगे, ठीक है। तो ये है हमारा ऑक्सीडेशन रिएक्शन, जब मतलब कि कॉपर का ऑक्सीडाइजेशन हो रहा है तो उसको हम बोलते हैं ऑक्सीडाइजेशन रिएक्शन, ठीक है। अगर जो हाइड्रोजन गैस है पास होती है ओवर दिस हीटेड मटेरियल, जैसे कि सी ओ, तो जो कोटिंग है वो टर्न्स करती है ब्राउन अगर वो रिवर्स हो जाता है और कॉपर ऑब्टेन्ड हो जाता है। तो अब आप देख सकते हैं अगर हमने उसको वाटर के साथ कर दिया तो एच टू के साथ कर दिया हाइड्रोजन के साथ। अगर जो सब्सटेंस है वो ऑक्सीजन गेन करता है उसको हम बोलते हैं ऑक्सीडाइजेशन रिएक्शन, यानी कि सी यू जब वो ऑक्सी वो ऑक्सीजन को गेन कर लेता है तो उसको बोलते हैं ऑक्सीडाइजेशन। जब वो लूज़ कर लेता है ऑक्सीजन, यानी कि जैसे कि यहाँ पे यहाँ पे सी यू है, यहाँ पे क्या हो रहा है वो लूज़ कर रहा है, तो ये क्या है रिडक्शन रिएक्शन है, ठीक है। इस रिएक्शन में जो कॉपर सेकेंड ऑक्साइड है वो लूज़ कर दिया ऑक्सीजन तो वो रिड्यूस्ड है, और जो हाइड्रोजन है वो ऑक्सीजन गेन कर रही है तो वो ऑक्सीडाइज है। या दूसरे वर्ड्स में कह सकते हैं हम कि अगर जो रिएक्टेंट है वो ऑक्सीडाइज हो जाता है जबकि दूसरा रिएक्शन वो रिड्यूस हो जाता है, तो इस रिएक्शन क्या बोलते हैं हम ऑक्सीडाइजेशन रिएक्शन या रिडॉक्स रिएक्शन। रिडॉक्स रिएक्शन कहाँ से आए, यानी रेड मतलब कि क्या होता है, रेड मतलब होता है हमारा रिड्यूस्ड, रेड यानी हमारा रिड्यूस्ड, और ओ एक्स यानी कि होता है हमारा ऑक्सीजन, ठीक है। तो ये हमको गिवन है। कुछ और भी एग्जांपल्स गिवन जैसे कि C U plus H two O, तो ये मतलब इसके साथ ऑक्सीजन का कॉम्बिनेशन हो रहा है, तो ये क्या हो रहा है, ये हो रहा है हमारा ऑक्सीडाइज। और C U O, C U O क्या है हमारा, अभी ऑक्सीडाइज था और इधर जाके इसने ओ अपना इसको दे दिया, तो ये सी यू क्या हो गया, रिड्यूस्ड हो गया, ठीक है। और भी रिएक्शंस है तो उसके आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, ठीक है। तो अब हम करेंगे, ठीक है।
ये जो है, ये तो उसके आंसर सोल्यूशन गिवन है तो वो आप मतलब कि बिना करे मेरे को आप बता सकते हो कमेंट सेक्शन में। ठीक है, आपने ऑब्जर्व करा होगा effects of oxidation reaction everyday life में। अब हम बात करते हैं कोरोजन। तो आपने देखा होगा जो आयरन के पार्टिकल्स होते हैं, जब आते हैं तब तो वो शाइनी होते हैं, जब वो रिएक्ट कर जाते हैं मतलब कि हम जब उसको ऊपर में छोड़ दें तो वो रेडिश ब्राउन पाउडर देते हैं कुछ टाइम के लिए, कुछ टाइम बाद। तो ये जो प्रोसेस होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं रस्टिंग ऑफ आयरन मतलब कि जब नया आयरन जो था वो शाइनी शाइनी वो मतलब ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करके वो रस्ट हो गया है तो उसको हम बोलते हैं रस्टिंग ऑफ आयरन। कुछ अदर मेटल्स भी टैनिश हो जाते हैं इसी मैटर में, जैसे कि आपने देखा होगा कलर ऑफ कोटिंग ऑफ जो कॉपर और सिल्वर के ऊपर जो कोटिंग फॉर्म होती है तो वो भी हट जाती है कुछ दिनों बाद। जब मेटल अटैक हो जाता है बाय द सब्सटेंसेस, जैसे कि मॉइस्चर हो गया, एसिड हो गया, तो इसको हम क्या बोलते हैं, कोरोड हो गया, तो इसको हम क्या बोलते हैं, कोरोजन। तो एक क्वेश्चन है कि मतलब कोरोजन और रस्टिंग में क्या डिफरेंस है, तो वो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। अगर जो ब्लैक कोटिंग ऑफ सिल्वर है और ग्रीन कोटिंग ऑफ कॉपर है तो ये भी एग्जाम्पल हो गए, ठीक है। तो जब सिल्वर नया नया आता है तो वो ब्लैक हो जाता है और जो ग्रीन कोटिंग है, जो कॉपर है, वो ग्रीन हो जाता है कुछ दिनों बाद, तो उसको हम क्या बोलते हैं, कोरोजन की कुछ एग्जाम्पल होते हैं। कोरोजन किस लिए कॉज होता है, जब वो डैमेज हो जाती है उनकी कार की बॉडीज, मतलब ये सारे हमको एग्जाम्पल दे रखे हैं जो स्पेशली दोज ऑफ आयरन, जो आयरन के होते हैं। कोरोजन ऑफ आयरन, जो कोरोजन ऑफ आयरन है वो एक सीरियस प्रॉब्लम है। हर साल जो इनॉर्मस अमाउंट ऑफ मनी जो स्पेंड होती है कि वो रिपेयर करे डैमेज आयरन पे, तो वो हमारी वेस्ट हो जाती है। तो आप कोरोजन करोगे चैप्टर थ्री में फर्दर, ठीक है। अब है हमारा रैंसिडिटी। आपने टेस्ट करा होगा, स्मेल करा होगा, कोई भी फैट या ऑयल कंटेनिंग फूड मटेरियल जो है जब हम कुछ टाइम के लिए उसको छोड़ देते हैं तो वो ख़राब हो जाता है। तो जब फैट्स और ऑयल ऑक्सीडाइज हो जाते हैं, जब उसमें मतलब कि ऑक्सीजन आ जाती है तो वो रैंसिड हो जाते हैं और उनकी जो स्मेल और टेस्ट है सब कुछ ख़राब हो जाता है। यूजुअली सब्सटेंसेस जो प्रिवेंट करते हैं ऑक्सीडाइजेशन, तो उसको हम बोलते हैं एंटीऑक्सीडेंट्स। ये जब ऐड होते हैं फूड में तो वो जो फूड है वो जिसके अंदर फैट्स होते हैं और ऑयल्स होते हैं, तो हम इसलिए उसको एंटीऑक्सीडेंट डालते हैं कि वो प्रिवेंट करे कि ऑक्सीडेशन रिएक्शन से। जब हम फूड को एयर टाइट कंटेनर में रखते हैं तो वो हेल्प करता है कि वो स्लो डाउन करे ऑक्सीजन। तो आपने देखा होगा कि चिप मैन्युफैक्चर वो फ्लश करते हैं विद नाइट्रोजन कि वो प्रिवेंट करे कि वो ऑक्सीडाइजेशन हो जाए, ठीक है। तो आप इसके आंसर्स मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, जिसके भी आंसर सही हो तो मैं उस कमेंट को पिन कर दूँगी, ठीक है। तो यही था हमारा पार्ट थ्री। तो हमने पूरा chapter one chemical reactions and equations cover कर लिया। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल पर नहीं आए तो सब्सक्राइब करिएगा। बाय।